नमस्कार, जय श्री राम, जय माता की मित्रों। दोस्तों, अगर आप अपने दुश्मनों और तांत्रिकों के आतंक से परेशान हो चुके हैं, आपका कोई दुश्मन या कोई तांत्रिक आपके घर में jadu tona करके भेज देता है, जिससे आपकी ज़िंदगी तहस नहस हो गई है। आए दिन आपके घर में कोई ना कोई परेशानी बनी रहती है, आपके सभी कार्य बाधित हो गए हैं, आपका कोई कार्य नहीं बनता है। ऐसे में एक ही सवाल उठता है कि हम ऐसे दुष्टों से अपने घर को सुरक्षित कैसे रखें। और मित्रों, इसके लिए एक ही उदाहरण है, या तो आप अपने घर को किसी तांत्रिक द्वारा कीलन करवा दें, जिससे कि आपका घर हमेशा हमेशा के लिए सुरक्षित रहे। लेकिन इस कार्य के लिए हम किसी तांत्रिक के पास जाते हैं तो वो इसके एवज में हजारों लाखों की हमसे ठगी करता है और हमारे घर का उल्टा सीधा कीलन कर देता है, पैसा भी चला जाता है और हमारी परेशानी भी खत्म नहीं होती है। मित्रों, अगर आप ऐसे दुष्टों के आतंक से परेशान हो चुके हैं, उनके jadu tona से परेशान हो चुके हैं, तो मेरा आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको घर बैठे अपने आप अपने घर का कीलन करने का एक ऐसा सावर मंत्र बताने जा रहा हूं जो कि स्वयं में सिद्ध है, आपको सिद्ध करने की भी जरूरत नहीं है और आप उस मंत्र के द्वारा अपने घर का कीलन अपने हाथों से कर सकते हैं और इन दुष्टों और तांत्रिकों के आतंक से अपने घर को हमेशा हमेशा के लिए बचा सकते हैं। तो मित्रों, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आगे पीछे करके इस वीडियो को देखेंगे आपके कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा और ना ही आपकी कोई परेशानी दूर होगी। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें, जिससे कि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को आप सभी लोगों के साथ शेयर भी करें, जिससे कि इस वीडियो का लाभ वो भी प्राप्त कर सकें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, आज हम आप सभी को अपने घर का कीलन करना अपने हाथों से स्वयं करना सिखाएंगे, जिससे कि आपको अपना घर सुरक्षित करने के लिए किसी भी तांत्रिक के पास में न भटकना पड़े। और मित्रों, आप मेरी एक बात को हमेशा याद रखना, जब तक हमारी ये जिंदगी रहेगी तब तक हमारे शत्रु और मित्र तो हमेशा बनते रहेंगे, ये कभी कम नहीं होंगे। इसलिए ऐसे लोगों पर हमेशा नजर रखें। और दोस्तों, जो लोग हमसे ऑनलाइन दीक्षा लेकर के सीख रहे हैं वो भी इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देख लें, जिससे कि आप अपने घर को सुरक्षित रख सकेंगे और दूसरों के भी घर को सुरक्षित कर पाएंगे। क्योंकि दोस्तों, आज के समय में हर इंसान के अंदर जहर घुलता जा रहा है, एक दूसरे से नफरत की भावना पैदा होती जा रही है, एक दूसरे से शत्रु की भावना रखने लगे।
क्योंकि मित्रों, मैं तो कहता हूं कि ऐसे दुष्टों का ऊपर वाला ऐसा करेगा कि ये हमेशा याद रखेंगे। मत किसी गरीब को परेशान करो, मत किसी आत्माओं को कष्ट पहुंचाओ। कहते हैं कि दुखिया को मत दुखी करो और दुखिया जावे रोए, और दुखिया को जब वो मुखिया सुने तो तुम्हें पल में डारे खोए। इसलिए मैं कहता हूं कि दुष्टों, आप किसी के घर को बर्बाद मत करो, किसी से जलन की भावना क्यों रखते हो? अगर आप ऐसा करेंगे, किसी को कष्ट पहुंचाएंगे, किसी के घर को बर्बाद करेंगे, तो आपका भी घर बर्बाद होगा। आपके कर्मों का दंड आपको खुद मिलेगा, इसे कोई रोक नहीं सकता। ये विधि का विधान है, जैसा करेगा वैसा भरेगा। तो मित्रों, अगर आपके घर में ऐसे दुष्ट और ऐसे तांत्रिक लग गए हैं तो भैया आप उनसे मुकाबला तो कर नहीं सकते, आप उनसे केवल बच सकते हैं। और बचने का जो तरीका है, केवल अपने आप को कीलन करना, अपने घर का कीलन करना। अगर आप कीलन करके अपने घर को सुरक्षित रख पाएंगे मित्रों, तभी आपकी जिंदगी बच पाएगी। इसके लिए मैं आज की इस वीडियो में आपको पूरा विधि विधान बता रहा हूं, जिसे आप ध्यान से समझ लें। मित्रों, अब आपको घर का कीलन करना कैसे है, इसे आप थोड़ा ध्यान से समझ लें और इसमें क्या-क्या सामान लगेगा इसे भी आप नोट कर लें। घर का कीलन आप शनिवार के दिन ही करें, ये विशेष ध्यान रखें। और इसमें जो सामान लगता है उसे आप नोट कर लें। इसमें जो सामान लगेगा वो है चार नींबू। आप मार्केट में जाकर के चार बेदाग नींबू लेकर के आएँ। सौ ग्राम पीली सरसों, एक कलावा की पैकेट, एक सिंदूर की पैकेट और थोड़ा सा सरसों का तेल। और आपको जितने आपके मकान में गेट हैं उतनी आपको बतासे वाली कील लेकर के आनी है। जैसे मान लो आपके घर में तीन रूम हैं तो एक चौखट के लिए आपको दो कील लेके आनी है, तो दो तिया छः हो गए। ऐसे जितने भी आपके घर में जितने भी गेट हैं, एक गेट पर आपको दो कील लगेगी। उस हिसाब से आप कीलें मंगा लें और ये सब सामान लेकर के आप अपने पूजा कक्ष में रख लें। पूजा कक्ष में रख करके पहले आप थोड़ा सा गंगा जल लें, पूरे घर में छिड़क दें। जिस कक्ष में आप पूजा कर रहे हैं उसमें आप छिड़क दें। छिड़कने के बाद में आप किसी काले कपड़े के आसन पर बैठ जाएं और ये सामान अपने पास रख करके पहले जो आप कील लेकर के आए हैं उन कीलों पर थोड़ा थोड़ा सा कलावा लपेट करके तोड़ दें, थोड़ा थोड़ा सा सिंदूर भी लगा दें और जो चार नींबू लेकर के आए हैं उन चार नींबुओं को आप अपने पास में चारों कोनों पर रख लें। यानी एक आपको चौक बनाना है और चौक पर एक एक कोने पर एक एक नींबू काट करके थोड़ा सा सिंदूर भर दें, एक लौंग का जोड़ा उसमें रख दें और वो चारों कोनों पर रख दें। रखने के बाद में उस चौक के अंदर ये सामान रखना है, ये विशेष ध्यान रखें। अब आपको इन कीलों पर एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र मित्रों स्वयं में सिद्ध है, इसमें आपको कोई सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। ये शाबर मंत्र है और शाबर मंत्र स्वयं अपने आप में सिद्ध होता है और ये मंत्र मात्र आपको 21 बार ही जाप करना है, कोई 108 नहीं करना, न कोई माला करना है। अगर आपके पास में रुद्राक्ष की माला है तो रुद्राक्ष की माला से जाप कर सकते हैं। अगर आप ध्यान रख सकते हैं तो आप बिना माला के भी जाप कर सकते हैं। अब उन कीलों को अपने हाथ में लेकर के और आपको एक मंत्र का 21 बार जाप करना है और वो मंत्र है सिल्ली सिदर बजर का ताला, सात सौ देवी लूरे अकेला, धर दे वीर पटक दे वीर, अरे विभीषण बल देखू तेरा, घर दुकान बांध दे मेरा, चौखट कीलू आसपास, पूरब कीलू पश्चिम कीलू, उत्तर कीलू दक्षिण कीलू, रहने का स्थान कीलू, दसों द्वार कीलू, डाकनी शाकिनी कीलू, जिन और मशान कीलू, रक्षा करें गोरखनाथ। दुहाई श्री रामचंद्र की, दुहाई औघड़ बाबा की। मित्रों, इस मंत्र से आप उन कीलों पर फूंक मार मार करके उनको सिद्ध कर लें और सिद्ध करके आप जो है थोड़ा सा कटोरी में या कोई बड़ा बर्तन हो उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल करके ये कीलें उसमें डाल दें, लेकिन उल्टा करके डालें, जिधर से बतासा की तरफ जैसे गोल गोल जो ऊपर से चपटा होता है कील पर, वो नीचे रहे, यानी कलावा उसमें डूब जाए, कलावा उसी के सहारे बांधना है, ये ध्यान रखें। और 24 घंटे तक उन कीलों को आप सरसों के तेल में पड़ी रहने दें। उसके बाद में आप एक कटोरी में वो सरसों पीली जो आप लेके आए हैं उसे रख लें। पीली सरसों को अपने हाथ में लेकर के दूसरे हाथ से आप बीच वाली उंगली से ऐसे घुमाते रहें और सामने आप हनुमान चालीसा रख लें और हनुमान चालीसा का आप पाठ करते रहें। उस पीली सरसों पर आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। पाठ करने के बाद में पहले आप अपने घर में पीली सरसों का रात्रि के 12 बजे छिड़काव करें, यानी उतरका दें पूरे घर में। उसके बाद सुबह आपको अपने घर में गंगा जल छिड़कना है, कपूर एक प्लेट पर रख करके पूरे घर में घुमाना है और घुमाने के बाद में जो सरसों में पड़ी कीले हैं उनको रात्रि के 10 बजे, यानी रात्रि जब आए दूसरे दिन, उस दिन रात्रि के 10 बजे अपने चौखट पर जा करके एक एक कील कर करके और उनको गाड़ देना है। यानी जितने भी आपके मकान के अंदर गेट हैं उसके हिसाब से एक गेट पर 2 कील आपको गाड़नी है, मेन गेट पर भी आपको 2 कील गाड़नी है। अगर आप ऊपर से भी कीलना चाहते हैं कि अगर हमारा कोई शत्रु, हमारा कोई तांत्रिक ऊपर से कुछ ना कर पाए, तो मित्रों आप 4 कील और फालतू ले लें और उनको भी इसी तरीके से उसमें डाल दें सरसों के तेल में। फिर चारों कीलों को लेकर के मकान के चारों कोनों पर, छत पर एक एक कील गाड़ दें। मित्रों आप इस तरीके से अपने घर को कीलें और घर कीलने के बाद में आप अपने घर को सुरक्षित कर सकेंगे और ऐसे दुष्टों से, शत्रुओं से, तांत्रिकों के आतंक से आप बच जाएंगे। मित्रों, ये बहुत ही मेरी 20 साल की ये कमाई है जो मैं इसी प्रकार से दूसरों का घर कीलता हूँ और अपना भी घर कील रखा है। तो आप इसका प्रयोग करें और पूरा पूरा लाभ लें। तो आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।